एक ultrasound system के सबसे एहम device को transducer कहा जाता है, जो कि piezoelectric crystals का बना होता है piezoelectric crystal, electric signal मिलने पर vibrate करने लगता है, जिससे high frequency sound pressure waves बनती हैं, जिन्हें हम ultrasound कहते हैं खास बात यह है कि ये crystals reverse में भी काम कर सकते हैं, यानि कि high frequency sound pressure waves की presence में ये crystals electric signals produce करते हैं जैसे ही transducer हमारे शरीर पर ultrasound waves डालता है, वो हमारी skin को पास करते हुए सीधे शरीर के अंदर पहुँच जाती हैं यहां ये विभिनिक characteristics और density वाले tissues से reflect होकर piezoelectric crystal तक पहुचती हैं एक second में हजारों बार ऐसा होता है, reflected waves को electric signals में बदला जाता है जिन्हें एक computer द्वारा उनकी strength और anatomical position के हिसाब से अलग-अलग brightness के points वाली एक image में बदला जाता है एक medical transducer में crystals के कई सारे areas होते हैं जिन में हमें एक series of image lines मिलती हैं जो कि एक complete image frame बनाती हैं जिसे sonogram कहा जाता है इसके अलावा सभी crystals को कई बार कुछ इस तरह सक्रिय किया जाता है कि 32 लग-भग 20 बार complete image frame बनता है ताकि हम ultrasound image में real-time motion देख सकें हमें एक सड़िया है पर झाष्वा incur uy चर्ड़ें मेंusa यंट बनाता है मैं जो बनाता जाता है इसमतर है